वाक्य के अंदर अक्सर मुहावरों का प्रयोग किया जाता है, जिसके कारण से वाक्य बड़े ही सुंदर व रोचक बन जाते हैं। और आज का हमारा मुहावरा है ठगा सा रह जाना। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर ठगा सा रह जाना मुहावरे के अर्थ है और इस मुहावरे के वाक्य प्रयोग के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ठगा सा रह जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है आश्चर्यचकित रह जाना। दोस्तों, अगर कोई किसी के बारे में ऐसा सुन लेता है जैसा उसने कभी उसके बारे में सोचा भी न हो, या फिर कोई किसी को ऐसी बात या अन्य काम करते देख लेता है जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था कि यह भी इस काम को कर सकता है, वह उसको इस तरह से देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है और इस तरह से आश्चर्यचकित होने को ही ठगा सा रह जाना कहते हैं। यानी ठगा सा रह जाना मुहावरे का अर्थ है आश्चर्यचकित रह जाना होता है। और जहाँ पर आश्चर्यचकित होने की बात होती है वहीं पर इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। ठगा सा रह जाना मुहावरे का वाक्य प्रयोग। पहला वाक्य प्रयोग, जब मैंने देखा कि साधु बाबा लोगों को देखते देखते ही खुश कर देते हैं तो मैं तो ठगा सा रह गया। दूसरा वाक्य प्रयोग, राजेश को अधिकारियों से अंग्रेजी से बात करते देखकर गांव के लोग ठगा सा रह गए। तीसरा वाक्य प्रयोग, तुम्हारी नौकरी की खबर सुनकर हम सभी ठगा सा रह गए। चौथा वाक्य प्रयोग, लोगों ने तुम्हारे बारे में ऐसा सोच भी नहीं रखा था कि तुम भी इस काम को कर लोगे। जब लोगों को इस बारे में पता चलेगा तो सभी लोग ठगा सा रह जाएंगे। पांचवा वाक्य प्रयोग, देखते ही देखते तुमने लोगों के मन की बात बता दी, इस कारण से लोग ठगा सा रह गए। दोस्तों, इस तरह से ठगा सा रहना मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।